जी हाँ दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप आ, कैसे अपने metamask वॉलेट के अंदर velas network को add कर सकते हैं। आ, उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत सिंपल तरीका है। सबसे पहले आ, इसको मैं यहाँ से बंद करता हूँ, ठीक है। आप अपने गूगल पर जाएं और गूगल पर जाने के बाद आपने सिंपल ये करना है, आप velas network metamask ये लिख दें और एंटर कर दें। ओके, तो यहाँ पे जो लिखा हुआ आ रहा है how to configure MetaMask for Velas, इस पर क्लिक करें। और राइट, और उसके बाद आप थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आएँ, नीचे आएँ, नीचे आएँ, नीचे आएँ और कहाँ पे रुकना है आपने, यहाँ पर आके आपने रुकना है नंबर फाइव पर। Okay, fill in the details. अब आपने ये डिटेल जो है अपने metamask वॉलेट के अंदर add करनी है। उसके लिए बहुत सिंपल तरीका है, अपने metamask के अंदर जाएं, अगर वॉलेट अनलॉक नहीं है तो उसको अनलॉक करें पहले। और अब आपने यहाँ पर जब अनलॉक हो अनलॉक हो जाए तो आपने इस पर क्लिक करना है, ठीक है। ये जो इथीरियम नेट मेन नेट लिखा है इस पर। उसके बाद नीचे आए कस्टम आरपीसी। ओके, अब यहाँ पर आपको एक दो तीन चार पाँच बॉक्सेस हैं, इनके अंदर ये पांच बॉक्सेस हैं, इनकी एग्जैक्ट डिटेल इस इधर कॉपी करनी है। तो कैसे करते हैं, सिंपल आप टाइप कर लें। आप सबसे पहले क्या है, network नेम, ठीक है, velas network, ठीक है। देखिए यहाँ पे velas network है, यहाँ पर वही आ रहा है। उसके बाद आपने ये वाला एड्रेस एग्जैक्टली इसी तरह से यहाँ पर कॉपी करना है, तो मैं वो कर देता हूँ। और फिर हम E V M E X P L O R E R dot Velas dot com R P C. उसके बाद नेक्स्ट है चेन आईडी। चेन आईडी यहाँ पे दिखा रहा है वन ज़ीरो सिक्स, तो आप यहाँ पे डालेंगे वन ज़ीरो सिक्स। उसके बाद ये कह रहा है कि जी currency symbol V L X, तो आप यहाँ पे डालेंगे वी एल एक्स। और फाइनली आखिर में आपने डालना है ये वाला आखिरी वाला एड्रेस, तो वो भी अब मैं यहाँ पे डाल देता हूँ E V M E X P L O R E R dot way Velas dot com, बस। और अब आपने करना है क्लिक सेव, और आपके metamask में velas network add हो गया है। अगर आपने नोटिस किया हो तो पहले यहाँ पर velas network नहीं आ रहा था, अब यहाँ पर velas network आ रहा है। इसका मतलब है अब आप यहाँ पे velas network पे होने वाले जो भी कॉइन्स हैं अवेलेबल हैं, कॉइन्स टोकन्स या जो भी है, आप वो यहाँ पर अपने metamask के अंदर उन, उनके साथ उसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो बस ये इतना ही सिंपल था। अगर आप मोबाइल से भी करें तो ऐस बिल्कुल एग्जैक्टली आपको यही डिटेल आपको add करनी होगी, ठीक है, और इसी तरीके से करनी है। एक एक तरीका ये है कि आप यहाँ पे ए, ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके कस्ट, कस्टम आरपीसी पे क्लिक करते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका होता है कि अगर आप इस सर्कल पे क्लिक करें, फिर सेटिंग्स में आएँ और थोड़ा सा नीचे आएँ, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है नेटवर्क्स, इस पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर आप add network पर आएँ तो वही वाले बॉक्सेस जो यहाँ पर हमने अभी फिल किए वो यहाँ पर आ जाते हैं। आ, ये वाला थोड़ा लंबा है, आपने आपको एक दो स्टेप्स एक्स्ट्रा करने पड़ते हैं क्योंकि आपको इधर दो तीन दफ़ा क्लिक करना पड़ता है, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आ, आप सिंपल इसको आ, लेकिन अगर आप यहाँ से आके सेटिंग्स में आके network पे आके add network पे करना चाहते हैं, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर आ, लेकिन ये यहाँ से आके सिंपल कस्टम आरपीसी पे सेलेक्ट करें तो यहाँ से कर लें, थोड़ा सा शॉर्ट है, आ, लेकिन कोई फ़र्क नहीं है, एक ही चीज़ है। और आखिर में आपको ये बता दूं कि अगर आप मोबाइल से भी कर रहे हैं तो बिल्कुल यही चीज़ें जैसे मैंने आपको कहा कि यही इन्फॉर्मेशन आपको एग्जैक्टली add करनी होगी। और अब आप देख सकते हैं ये वे-, velas network हमारे यहाँ पर शो हो रहा है। उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी। अगर कोई क्वेश्चन है आपका, कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको, अ, उसका रिप्लाई कर दूंगा। अ, इसके साथ ही मैं वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। शुक्रिया।